ICC women's T twenty world cup के सेमीफाइनल में पहुंच चुका है भारत। Ireland को एक बारिश से प्रभावित मुकाबले में हार थमाने के बाद डकवर्थ लुईस के चलते भारत को पांच रनों से जीत मिली है, जबकि इसी के साथ भारत बन गई है ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बाद वो तीसरी टीम जिसने ICC women's T twenty world cup साल 2023 के सेमीफाइनल्स के लिए क्वालीफाई कर लिया है। कैसा रहा है ये मुकाबला, किस टीम से होगी सेमीफाइनल में भिड़ंत, इसके बारे में देंगे आपको तमाम जानकारी इस वीडियो में, अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। आज हमने देखा था मुकाबला जहां Ireland के सामने भारत ने पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया। 20 ओवर में smriti mandhana के अर्धशतक के चलते भारत ने जरूर 155 रन बोर्ड पे लगाए, लेकिन उसके बाद भारत के ऊपर आज बारिश के साथ-साथ किस्मत भी मेहरबान रही है, जहां 8.2 ओवर्स में Ireland ने बल्लेबाजी के साथ बनाए थे चौवन रन दो विकेट के नुकसान पर। लेकिन उसके बाद मैदान पे एक मूसलाधार बारिश का आगाज हुआ और उसके बाद उस बारिश ने थमने का नाम नहीं लिया, जिसके चलते डकवर्थ लुईस के तहत भारत 8.2 ओवर्स के बाद भारत ने उनसठ रन बनाए थे और Ireland के थे चौवन, जिसके चलते भारत उनसे पांच रन आगे था। और इसी के साथ भारत ने जीत दर्ज करते हुए अब चार मुकाबलों में से तीन मुकाबले जीते हैं, एक मुकाबला हारा है और भारत है दूसरे नंबर पर। पहले पर है इंग्लैंड और बेहतर नेट रन रेट के चलते इंग्लैंड नंबर एक पर रहेगा, भारत नंबर दो पर रहेगा और भारत बनी है वो तीसरी टीम जिसने क्वालीफाई कर लिया है ICC T twenty world cup के सेमीफाइनल में। अब बड़ी बात है कि भारत का सेमीफाइनल किस टीम के साथ और कब खेला जाएगा, तो आपको बता दिया जाए भारत का सेमीफाइनल आने वाली तेईस फरवरी को खेला जाएगा ग्रुप ए की नंबर एक टीम यानी कि ऑस्ट्रेलिया के साथ। याद करवा दें, ऑस्ट्रेलिया वही टीम है जिसने बीते कुछ सालों में भारत को नॉकआउट मुकाबलों में बाहर करने का काम किया था। तो अब देखना होगा आने वाले 23 फरवरी यानी कि थर्सडे को भारत ऑस्ट्रेलिया के सामने सेमीफाइनल में जीत पाता है या फिर नहीं। लेकिन फिलहाल भारतीय फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि भारत पहुंच चुका है women's T twenty world cup के सेमीफाइनल में, जहां उसने बारिश से प्रभावित आखिरी मुकाबले में Ireland को हार थमा दी है।